ओम शांति। इस बेहद के कर्म क्षेत्र पर हम आत्माएं परमधाम से पाठ बजाने के लिए आती हैं और बजाते बजाते स्वयं को भूल, अपने पिता को भूल और घर को भूल भटक जाते हैं और संगम समय पर बाप आकर फिर से हमें वही खोई हुई स्मृतियाँ वापस दिलाते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 9 दिसंबर 2022 के बाबा के साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को। बने बनाए ड्रामा को जानते हुए भी बाप कौन सी बात हमें नहीं बताते हैं? कल क्या होने वाला है, कल क्या होने वाला है ये बात हमें क्यों नहीं बताते? ड्रामा रियल नहीं रहेगा, बाप भूल जाएगा। पिछाड़ी की सीन देखने के लिए कैसी अवस्था चाहिए? महावीर, परिपक्व, अचल अडोल। अंतमति सो गति के लिए हमें कौन सा पुरुषार्थ करना है? अपने को आत्मा निश्चय करो, सुख धाम और शांति धाम को याद करना है। संगम युग पर आकर शिव बाबा कौन से कर्तव्य करते हैं? ज्ञान सुनाते, पावन बनाते, राजयोग सिखाते, साक्षात्कार कराते, रूहों को इंजेक्शन लगाते, योग सिखाकर महावीर बनाते, बेहद का संन्यास करना सिखाते, भारत की फिलॉसफी की नॉलेज देते। यदि हम पतित बनते हैं तो उसका क्या परिणाम होता? योग नहीं लगता, याग में विघ्न पड़ते, सारा ज्ञान उड़ जाता, बुद्धि मलिन हो जाती। मन मना भव होने से क्या प्राप्ति होती है? मुक्ति और जीवन मुक्ति की। पूज्य बनने के लिए किन बातों को स्मृति में अवश्य रखना है? मैं परम पवित्र पूज्य आत्मा हूँ, इस शरीर रूपी मंदिर में विराजमान हूँ, कोई भी व्यर्थ संकल्प मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकता। पूज्य आत्मा की विशेषताएं क्या हैं? बोल में कोई ऐसे शब्द नहीं, संबंध संपर्क सबसे अच्छा, पवित्रता का जरा भी खंडन नहीं, मनसा संकल्प में भी किसी के लिए नेगेटिव नहीं। Aaj ki Murli के अनुसार कंट्रास्ट की बातें इस प्रकार हैं। वह है हठ योग, ये है राजयोग। भक्ति में घोर अंधियारा है, सतयुग में है रोशनी। उनका है हद का संन्यास, हमारा है बेहद का संन्यास। हमको सुख अधिक मिलता, दूसरे धर्म वालों को शांति अधिक मिलती। वे हठ योग से कर्म इंद्रियों को वश करते, हम राजयोग से कर्म इंद्रियों को वश करते।
हमें किन बातों को धारणा में लाना है? एक बाप से सच्चा लव रखना है, अपनी स्थिति अचल अडोल बनानी है, अपना टाइम विस्तार की बातों में वेस्ट नहीं करना है, किसी भी बात में संशय बुद्धि बन पढ़ाई नहीं छोड़नी है, बुद्धि किसी भी कर्म में मलिन ना हो, इसका पूरा ध्यान रखना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। पारसनाथ बाप हम बच्चों को ऊंचा ज्ञान देकर हमारी बुद्धि को पारस बुद्धि बना रहे हैं, तो हमें सारा दिन इस बात पर अटेंशन रखना है कि किसी भी बात में कुछ भी हो जाए हमारी बुद्धि मलिन ना हो और कैसी भी परिस्थिति में हम सदा अचल अडोल रहें। ओम शांति।